पूर्वी डेडिकेटिट फ्रेट कोरिडोर के न्यू भावपुर न्यू खुजा सेक्शन का क्याग घाटन कहा माल डुलाई गलियारा आगमेडबर भारत के लिए काफी एहम देश के लगलग हिसों से आए किसान समिधनों ने प्रिशी सुधारों का किया समर्थन प्रडशन कारीज किसान समिधनों के साथ सरकार कल करेगी चार एहम मुद्धों पर भाचीत बिजली मंत्री रंडीट सेंग ने चंडीगर में कि अपतकार वारता को संभोधित कहा 30 दिनों के भीतर दिया जाएंगे बिजली के घरेलू कनेक्शन और पुदेश में हर खेट तक सिट्राई का पानी पहुंचाने के लिए खर्च होंगे बाइस सो करोड रुपे समीक्षा बैठक में सांसाधर अंबीर सेंग ने दी जानकारी नमस्कार मैं पलेवी और अब समा चारवेस्तार से प्रधानमंत्री ने इंद्र मोदी ने पूर्व डेडिकेटड फ्रैट कोरिडोर के न्यू भावपुर न्यू खुर्जा सेक्शन का वीडियो कॉन्फरेंस के जरिय उधगाटन किया इसके साथी प्रधानमंत्री ने प्रयागराज के अत्याधुने किस्सु विधाओं से लेस कंट्रोल सेंटर का प्यूद घाटन किया करीब 351 किलोमीटर लंबे इस फ्रैट कोरिडोर को 5750 क्रोड रुपे की लागत से तयार किया गया है एक तो भारत में यात्री ट्रेड की लेट लतिफी समस्या कम होगी दूसरा ये कि इससे माल गाड़ी की स्पीड भी तीन गुना से ज़्यादा हो जाएगी और माल गाड़िया पहले से दो गुना तक सामान की डुलाई कर पाएगी क्योंकि इन ट्रेक पर डबल डेकर यानि डिबबे के उपर डिबबा ऐसी माल गाड़िया चलाई जा सकेगी माल गाड़िया जब समय पर पहुंचती और पहुंच पहुंचेगी तो हमारा लॉजिस्टिक नेटवर्क सस्ता होता जाएगा प्रदानमंत्री मोदी ने कहा कि ये माल डुलाई गलियारा आत्मिरबर भारत के लिए काफी एहम है इस गलियारे से व्यापारी किसान और उपभोगता सभी लभान वित होंगे खुर्जा भाव पर फ्रेट कोरिडोर रूट पर जब पहली माल गाड़ी दोड़ी तो उसमें नए भारत की आत्मंदिरबर भारत की गुंज और गर्जना स्पस सुनाई दी किंद्र सरकार ने नए किशी का सुधार कानूनों को देश भर से समर्थन मिल रहा है इन किशी सुधार कानूनों के समर्थन में देश भर से आए किसान संगठनों ने राजधानी दिली में आयुजिते कारिक्रम में कृषी मंत्री नरिंद्र सिंग तोमर को समर्थन पत्र सौंपे कारिक्रम में उत्तर प्रदेश हरियाना राजस्थान पश्चिम बंगाल सही देश भर से आए करीब 300 किसानों ने भाग लिया और क्रिशी सुधार कानूनों को लेकर सरकार का समर्थन किया कारिक्रम में मौझूद किसान संगठनों ने किंद्र सरकार द्वारा लाए गए क्रिशी सुधार कानूनों के लिए सरकार को धन्यवा देते हुए इन्हें जारी रखने की अपील की किशी सुधारों के खिलाफ आंदूलन कर रहे किसानों और किंद्र सरकार के बीच कल साथवें दौर की वारता होगी बैठक में तीनों करशी कानूनों मस्पी, विदित, अधिनियम और पराली पर विस्तार से चर्चा की जाएगी किंद्र सरकार द्वारा पारत तीन करशी कानून किसानों और राम जन के लिए लाबकारी सिद्ध हो रहे हैं इन करशी सुधार कानूनों से किसान स्वावलंबी बना है और उसे बिचौलियों से भी छुटकारा मिला है किसान अब अपनी फसल किसी भी मंडी में बेचने के लिए स्वतंत्र है यम्रानगर के किसानों और आमनागरिकों का मानना है कि इनक्रिशी कानूनों से देश में हरित करांती आएगी और किसान खुशाल होगा उन्हें इस बिल के बारे में पता नहीं है जो विपक्ष है वो कहीं न कहीं आज अपनी जमीन जो है जमीन पर उनकी पकड़ नहीं रही इसलिए वो आज किसान को मुरा बना के अपनी राजनीतिक रोटियां सेखने का काम कर रहे है अभी जो हमारे बीच में बचोलिये थे और डिरेक्ट हम सरकार को बैज सकते हैं यह किसी वेंडर को वेंडर को बैज सकते हैं वो डिरेक्ट ही खतों में पैसे आ रहे है इसमें बिल्कुल थीक बनाएने वा और अल ले 10,009 पैदा मिलेगा किंद सरकार द्वारा चलाई जा रही किसान है तैशी योजनाओं से किसानों को पूरा लाब मिल रहा है कैथल के किसानों का कहना है कि सरकार द्वारा धान की फसल को नूंतम समर्थन मुले पर खरीदा गया है जिस से किसान लाभनवित हुए हैं बाजरा की फ़सल खराब होने पर फ़सल बी मायोजना के तहट किसानों का मुआवजा भी मिला है उन्होंने तीनों कृषिकानूनों को किसानों के हित्मे बताया किसान के हित में है कि मैंने भी अपनी जीरी सिद्धे मील में वी पेची है यहां मील कैथल में है लेक नरेंदर जी का और मेरे को बिलकुल कोई कटोति ने देनी पड़ी अपनी जीरी की और साथ की साथ में मुझे चेक मिल गया केथल मंडी में में धान ले के आ था और ठीक तरीके से दान भी क्या कोई भी किसान ने कोई प्रोबलम नहीं हुई और जो मोदी जी ने तीन कनोन लागू के हैं ये किसान हित के हैं और विपक्स इसको और जो बिचोली हैं इसको भड़काने की कोशिस कर रहे हैं और किसान आम तोर पर आज भी किसान जाद अंतर अपने गाउं में ही काम में वीजी हैं कि जो प्रधान मंत्री जिने योजना चलाई है वो किसानों के लिए बहुत फाइदेवन्द है जैसे कि मैं अपने उपर ही लेता हूँ जैसे ज्लिए हैं तो उसका तुर्ट भीमा मिलता आकाउंट के अंदर आता है हमारे किसानों के और ऐसा कुछ नहीं है बई किसी के अकाउंट मनिया और अनस पी बिलकुल फसल भीमा योजना और सरकारी रेट सब किसानों के खाते में पैसे आई हुआ है बिजली मंत्री रंजीत सिंग ने चंडीकड में पत्रकार वार्ता को संबूदित किया उन्होंने बताया कि राज़े में बिजली के घरेलू कनेक्शन तीस दिनों के भीतर दिये जाएंगे इसके अलावा बिजली विभाग द्वारा पचचतर सो ट्यूब वैल कनेक्शन दिये जा चुके हैं और 3500 ट्यूबल कनेक्शन आगामी फरवरी तक जारी कर दिया जाएंगे बिजली मंत्री ने बताया कि अब किसानों को तीन स्टार मोटर बाजार से खारिदने की छूट दी गई है और ये कनेक्शन भी जल्द ही लगा दिया जाएंगे उन्होंने बताया कि आगामी 31 मार्च तक प्रदेश भर के सबी खराब खंबों को ठीक किया जाएगा प्रदेश के 5080 गाओं को महरा गाओं जगमक गाओं योजना के तहत 24 घंटे बिजली की आपूरती की जा रही है योजना के तहट लगभग 72 प्रतिशत गाओं को कवर कर लिया गया है बिजली मंत्री ने बताया कि विभाग में जल्द ही 200 SDO की भरती की जाएगी उन्होंने कहा कि बिजली विभाग नए साल से बिजली उपभोगताओं को बहतरीन सेमाय देने का प्रयास करेगा इकावन सो गाओं आप समझें के 5,08 हैं मैं ठीक फिकर आप से कहूंगा 5,08 गाओं हमारे जग्मग योजना में कवर होगा और इसके बाद अगले हम बड़ा तेजी से कर जा रहे हैं हर महिने में बड़ा इसमें हम तेजी से काम भी कर रहे हैं 200 नए SDOs की बड़ती कर रहे है वो जब आ जाएंगे तो हमारी efficiency पड़ेगी ground level पर तेजी से काम होगा वो हम करने जा रहे हैं जी दूसरा 31 मार्त 2021 तक परदेश के जितने खंबे हैं उन पर मार्क कर रहे हैं जैसे forest department पे होता है कि आप जब highway पे जाते हैं या state highway पे जाते हैं तो लिखा होता है 47, 342, 187 खंबो पे जैसे जैसे नंबर आते हैं हमारे क्या कर दो महिने जब मई जून में तेज अवाएं चलती हैं आंधियें चलती हैं तो बड़े पोल तूटते हैं सांसा दरमीर सिंग ने कहा है कि केंदर सरकार की योजना अनुसार प्रदेश में हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचाने के लिए 22 करोड रुपे खर्च किये जाएंगे इसमें विशेशकर दक्षिन हर्याना के शेतर भिवानी महिंदरगर दादरी जजजर रिवाडी और गुरुग्राम जिले शामिल हैं उन्होंने कहा कि योजना के तहट तपका सिंचाई से खेतों में पानी पहुंचाया जाएगा जिससे पानी की बचचत होगी वेकल भिवानी में जिला विकास समन्वे एवम निगरानी समिती की समीक्षा बैचक में अधिकारियों को निदेशते रहे थे सांसे धरंबीर सिंग ने बताया कि प्रधानमंत्री नेंद्र मोधी के हर घर में नल और नल में जल के स्वपन को 2024 तक साकार करना है उन्होंने बताया कि पानी की किलत वाले 8-10 गाउं के कलस्टर बनाए जाएंगे ताकि पानी पहुँचाने में आसानी हो परदेश के मुख्यानमंत्री जी का हर घर में नल और नल में जल यो स्कीम बहुत बड़ी स्कीम है और इसी परकार से हर खेत को पानी और उसके लिए भी परदेश की सरकार ने लगवग दक्षनी अर्याने के पांच से डिस्टिक जिसमें यह भी वहानी भी सामिल है दादर मेहिंदरगड, रिवाडी, आपका जजजर, लुडगामा वहां पर भी एक टपका सिस्टम के माध्यम से लगवग बाइस सो करोड की स्कीम है जो चलू हो चुकी है और उसके लिए हमने जितनी दो तिन अलग अलग डिपार्टमेंट हैं उनको इकठा करके हैं चाह वो नहर हर्याना विदान सभाद धक्ष ग्यान चंद गुप्ता ने कहा कि भगवान महराजा अग्रिसेन की एक इट एक रुपया की नीती और उनकी शिक्षाएं वर्तमान परी पेक्ष में ना केवल प्रासांगिक हैं बल्कि इनका महत्व और भी बढ़ गया है उने की शिक्षाओं से प्रेणा पाकर महराजा अग्रिसेन के वन्षज समाद सेवा के प्रिते कशेत्र में सबसे अग्रणी है विदान सभा अध्यक्ष आज हिसार के अग्रोहा में अखिल भारतिय अगरवाल समेलन द्वारा आयोजेत ततीन दिवसिये कारिक्रम को प्रित कर रहे थे उन्होंने कहा कि भगवान अग्रिसेन ने 5000 वर्ष पहले विष्प को आपसी भाईचारे का संदेश दिया था और आने वाली पीडियां उन्हें हमेशा याद रखेंगी इस अवसर पर अग्र विभूती समारप पर महान सुतंता सेनानी वीर हकीकत राय की मूर्थी का भी अनावरण किया प्रदेश से जुड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारे साथ फेसबुक ट्विटर और यूट्यूब के माद्यम से भी जुड़ सकते हैं हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे सोशल मीडिया हैंदल को फॉलो कर सकते हैं गस की दूरी बनाए रखें और हाथ बार बार धोएं देश में पिछले 24 घंटों के दौरान कोविड 19 के 16,432 नए मामलों की पुष्टी हुई है इसके साथी अब तक 1,2,24,303 लोग संक्रमित हुए हैं अब तक 1,48,153 लोगों की इस महमारी से मृत्य हो चुकी है इस समय क 2,79,581 सक्रिय मामले हैं कल एक दिन में 24,900 रोगियों के स्वस्थ होने के साथ ही अब तक 98,7,579 रोगी स्वस्थ होए हैं स्वस्थ होने की दर 95,92 प्रतिशत हो गई है वही प्रदेश में कोरोना से स्वस्थ होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर 2,54,000 से अधिक हो गई है प्रदेश में रिकवरी रेट 97,35 प्रतिशत और मृत्युदर एक दिशमलव एक शुने प्रतिशत है वितमंत्राले ने वस्तू और सेवाकर जीस्थ के कार्यानवन के कारण राजस में आई कमी को पूरा करने के लिए राज्यों को 6,000 करोड़ रोपे की नौवी सापताह प्रदेशों के लिए जारी की गई है ये सभी वस्तू और सेवाकर परिशत के सदस्य है शेश-5 राजियों अरुनाचल प्रदेश मनिपुर मिजुरम नागा लैंड और सिक्किम में जीस्टी पर अमल के कारण राजस में कोई कमी नहीं आई है केंद्र ने जीस्टी के पर पाई के लिए इस वर्ष अक्तूबर में एक विशेश रिन विवस्ता शुरू की थी इसके तहत केंद्र सरकार और सतन 4.66 प्रतिशत की ब्याज दर से राजियों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए रिन लेती है और अंत में इस बुलिटेन के मुखे समाचार एक साफी एहम देश की अलग-अलग हिस्तों से आए किसांद संगतिनों ने कृष्ची सुधारों का किया समर्धन प्रजर्शन कारी किसांद संगतिनों के साथ सरकार कल करेगी चार एहम मुद्दों पर बाद जीत बिजली मंत्री रंजीत सिंग ने चंडिगर में किया पत्रकार वारता को संबोधित कहा 30 दिलों के भीतर दिया जाएंगे बिजली के घरेलू कनेक्शन और प्रदेश में हर खेत तक सिजाई का पाने पहुंचाने के लिए कर्च होंगे 22 कुरूर रुपे समीक्षा बैठक पेसांसे धरंबीर सिंग निदी जानकारी समाचारों में अद्बस इतना ही नमस्कार समाचारों में अद्बस इतना ही जानकार